Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक की इन सॉलिडिटी, जो कि है storage vs memory. तो इसके बारे में उन्होंने काफ़ी बार हम बात की हुई है, राइट। जब उन्होंने स्टेट वेरिएबल के बारे में बात की थी, जब उन्होंने स्ट्रिंग के बारे में बात की थी, तो वहाँ पे भी उन्होंने बार बार कहा था कि यहाँ पे स्टोरेज का यूज़ करेंगे, यहाँ पे Memory के यूवर्ड का यूज़ करेंगे। तो आज हम लोग वो डिफरेंस देखने जा रहे हैं कि क्या बेसिकली डिफरेंस होता है स्टोरेज और Memory में और क्या क्या प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हैं अगर आप सही से स्टोरेज और Memory का यूज़ नहीं करते हैं तो। तो ये चीज़ हम लोग प्रैक्टिकली अपनी रिमिक्स आईडी पे चल के भी देखेंगे। तो क्या इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस है स्टोरेज और Memory में? तो जब हम बात करते हैं स्टोरेज की, तो वो जो भी डेटा होल्ड करता है वो साथ कहाँ पे स्टोर होता है, आपके स्टेट वेरिएबल में। मतलब कि जब भी आप स्टेट वेरिएबल में कोई डेटा स्टोर करते हो तो वो आपकी स्टोरेज, मतलब कि एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट स्टोरेज, आप कह सकते हैं कि आपकी ब्लॉकचेन पे स्टोर हो जाता है और वो परमानेंटली स्टोर होता है। इसी इसलिए इसको कहा जाता है परसिस्टेंट। मगर अगर हम बात करें Memory में, तो ये सिर्फ लोकल वेरिएबल्स ही स्टोर करता है, ठीक है। And if they are reference type, अब मतलब क्या है इसका रेफरेंस टाइप का क्या मतलब है? जैसे कि कुछ पर्टिकुलर हमने डेटा टाइप्स देखे, जैसे अगर मैं बात करूँ स्ट्रिंग की, तो स्ट्रिंग को अगर आप डायरेक्टली फंक्शन के अंदर ऐसे लिखते हो, राइट, कि बस मैंने स्ट्रिंग डिफाइन किया और लिख दिया, तो ऐसा नहीं कर सकते। हमें वहाँ पे Memory कीवर्ड का यूज़ करना पड़ता है ये बताने के लिए कि हम अभी जो है अपने फंक्शन की लोकल Memory में उसको स्टोर करना चाहते हैं, ना कि अपने कॉन्ट्रैक्ट की स्टोरेज में। अगर हमें कॉन्ट्रैक्ट की स्टोरेज में करना है तो वहाँ पे हमें फिर स्टोरेज कीवर्ड का यूज़ करना होगा और उसका एग्जाम्पल अभी हम लोग देखेंगे भी। तो Memory कीवर्ड में जब भी आप कोई चीज़ Memory कीवर्ड का यूज़ करके लिखते हो, राइट, कोई भी डेटा आप Memory कीवर्ड का यूज़ करके स्टोर करते हो, तो वो परसिस्टेंट नहीं होता। मतलब कि वो परसिस्टेंट नहीं है इन द सेंस कि वो आपके कॉन्ट्रैक्ट की स्टोरेज पे नहीं है, आपकी ब्लॉकचेन पे नहीं है, वो हमेशा के लिए नहीं रहेगा। इसीलिए हमें इसमें कोई गैस की रिक्वायरमेंट भी नहीं होती है। जबकि जब स्टोरेज में कोई भी हम पर्टिकुलर डेटा स्टोर करते हैं, कोई भी let's say transaction करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वहाँ पे हमें गैस देना पड़ता है। तो इसीलिए आप समझ सकते हैं कि स्टोरेज कुछ नहीं, एक एचडीडी आपकी मतलब जो हार्ड ड्राइव होती है, राइट, जहाँ पे आप अपना इंपॉर्टेंट डेटा रखते हो, जैसे आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, इस तरह की चीज़ें होगी आपकी हार्ड ड्राइव पे होती हैं, ताकि ऐसा ना हो कि वो रैम की तरह ना हो कि हमने भाई उसको रिफ्रेश किया और हमारी रैम से हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम उड़ गया, ऐसा तो नहीं होता ना भाई। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एचडीडी का यूज़ करते हैं। जबकि हम लोग Memory में क्या है, जैसे हमें कोई प्रोग्राम रन करना है जिसका बाद में कोई यूज़ भी नहीं है, अगर लेट से अगर मैं बंद भी कर दूं और ओपन करूं तो चले ना चले इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर जो बूटिंग जैसी चीज़ है वो हम कहाँ रखते हैं, अपने स्टोरेज में रखते हैं, मतलब अपनी एचडीडी में रखते हैं, है ना। तो उसी तरह से आप समझ सकते हैं कि स्टोरेज और Memory में क्या डिफरेंस होता है। तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको जो ध्यान रखनी है, जब भी आप स्टेट वेरिएबल का यूज़ करते हैं तो वो जितना भी डेटा होता है वो कहाँ स्टोर होता है, आपके स्टोरेज में स्टोर होता है, आपके कॉन्ट्रैक्ट की स्टोरेज में स्टोर होता है, मतलब कि आपकी ब्लॉकचेन पे स्टोर होता है। मगर Memory में वो सिंपली एक टेम्परेरी Memory समझ सकते हैं, वहाँ पे स्टोर होता है। तो लोकल वेरिएबल्स जो हो गए आपके, एक तरह से समझ सकते हैं वो Memory में ही स्टोर होता है। चलिए अब चल के देखते हैं अपनी रिमिक्स आईडी में कि किस तरह से स्टोरेज और Memory कीवर्ड का हम लोग यूज़ करते हैं और क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है अगर हम लोगों ने इसका सही से यूज़ नहीं किया तो।
ओके, तो हम लोग आ गए हैं अपनी रिमिक्स आईडी पे। आइए अब देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो सकती है अगर हम लोगों ने स्टोरेज और मेमोरी को सही से यूज़ नहीं किया तो। तो लेट से मैंने एक पहले एक अपनी एक डायनेमिक एरे बनाते हैं, ठीक है, एक डायनेमिक एरे बनाते हैं। लेट से उसका नाम लिख देते हैं स्टूडेंट, ठीक है, और इसके अंदर कुछ पर्टिकुलर वैल्यू डाल देते हैं। लेट से मैंने लिख दिया यहाँ पे रवि, रवि, यहाँ पे लिख दिया रीता, और यहाँ पे लिख दिया लेट से मैंने अमन, ठीक है। तो इस तरह से मैंने लिख दिया। तो ये हमारी डायनेमिक एरे है। डायनेमिक एरे मैंने पढ़ाया हुआ है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर से उसको पढ़ लीजिएगा। मैं यहाँ पे आई बटन में इसकी लिंक दे देता हूँ। और अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग एक फंक्शन बनाते हैं, ठीक है। अब इस फंक्शन को पहले एक फंक्शन हम लोग बनाएंगे जिससे हम लोग मेमोरी का यूज़ करने जा रहे हैं, और एक फंक्शन हम लोग बनाएंगे जिसमें हम लोग स्टोरेज का यूज़ करने जा रहे हैं। अभी आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। तो लेट्स से मैं लिखता हूँ, क्योंकि हम लोग मेमोरी का यूज़ करने जा रहे हैं तो लिख लेते हैं एम ई एम, ठीक है, मेमोरी एम, और इसको कर देते हैं पब्लिक, और इसके अंदर हम लोग अब एक और हम लोग यहाँ पे बनाते हैं अपनी एक डायनेमिक एरे, ठीक है। मगर इस बार हम क्या करेंगे, उसको मेमोरी टाइप का बनाएंगे, मेमोरी, ठीक, मेमोरी टाइप का इसको बनाया, और लेट्स से वेरिएबल का नाम ले लेते हैं एस वन। और अब हम लोग क्या करेंगे कि ये जो हमने यहाँ पे एरे बनाया ना, हम इसको एक तरह से इसके वेरिएबल में ट्रांसफर कर देंगे। मतलब हम क्या करेंगे, स्टूडेंट को सिंपली इसमें ट्रांसफर कर देंगे। कर सकते हैं हम लोग, भाई ये एक एस वन एरे थी, हमने स्टूडेंट की एरे इसके अंदर ट्रांसफर कर दी, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एस वन ज़ीरो, मतलब अपनी एस वन के जीरो इंडेक्स पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि वैल्यू चेंज कर रहे हैं। लेट्स से मैं यहाँ पे कोई और वैल्यू डालना चाहता हूँ, लेट्स से मैं यहाँ पे आकाश डालना चाहता हूँ या फिर कुछ भी डाल सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे ऐसे ही डाल दिया आकाश, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, ठीक। इसी तरह से हम लोग क्या करते हैं, एक और फंक्शन बनाते हैं, बट अब इस बार हम लोग क्या करेंगे, ये स्टोरेज टाइप का है तो हम लोग लिख देते हैं एस टी ओ, ओके ये हट गया, स्टोरेज पब्लिक, ठीक है। तो इस तरह से कर देते हैं। और इसमें हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, क्योंकि हम लोग ये स्टोरेज टाइप के बनाने जा रहे हैं, राइट, तो ये हम लोग लिखेंगे स्टोरेज और यहाँ पे लिखेंगे एस वन ही लेते हैं, ठीक है, एस वन लेते हैं और इसको लिख देते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो इसमें हमने क्या किया, यहाँ पे हम लोगों ने मेमोरी टाइप की एक डायनेमिक एरे बनाई, यहाँ पे हमने स्टोरेज टाइप की एक डायनेमिक एरे बनाई। तो यहाँ पे हमने स्टूडेंट यहाँ पे भी ट्रांसफर किया और यहाँ पे भी इसमें ट्रांसफर किया। अच्छा, दूसरी चीज़ ध्यान देने वाले क्या है कि यहाँ पे भी हमने वैल्यू चेंज की है, एस वन में जीरो डाल के आकाश करके, यहाँ पे भी हम लोगों ने वैल्यू में चेंज किया एस वन जीरो करके आकाश करके। अब ये मैं क्यों कर रहा हूँ अभी आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा, ठीक है, ओके। तो अब अच्छा, यहाँ पे क्योंकि हम लोग कोई भी स्टेट वेरिएबल में तो चेंज कर नहीं रहे हैं, तो इसको हम लोग लेट्स से व्यू भी कर देते हैं। इसको अब करते हैं कंपाइल, ठीक है, तो हमारे कंपाइल हो गया है। अब इसको करते हैं डिप्लॉय। अभी आपको समझ में आएगा कि मैं क्यों ये कर रहा हूँ और क्या इसका मतलब है। एक बार फिर से इसको देख लीजिए क्योंकि इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सिंपली मैंने क्या किया है, स्टूडेंट को ट्रांसफर किया है यहाँ पे एस वन एरे में, जो कि हमारी एक मेमोरी टाइप की है, और फिर हमने एक स्टूडेंट एरे लिया अपनी, मतलब यही वाली स्टूडेंट एरे लिया और इसको ट्रांसफर किया अपनी एक स्टोरेज टाइप की डायनेमिक एरे में, ठीक है। एस वन जीरो में यहाँ पे भी आकाश डाला है मैंने, एक्स वन जीरो यहाँ पे भी आकाश डाला है, ठीक है।
अगर अभी हम बात करें स्टूडेंट जीरो पे क्या है तो रवि होगा, राइट, तो रवि है यहाँ पे। ठीक उसी तरह से लेट्स से यहाँ वन पे क्या है, प्रीता है, ठीक है, ये भी सही है, मतलब हमारी ये डायनेमिक एरे तो बनी हुई है, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, अब मैं मेमोरी वाले फंक्शन को कॉल करने जा रहा हूँ, ठीक है। मेमोरी वाले फंक्शन को कॉल करूंगा तो मैंने मेमोरी फंक्शन को कॉल कर दिया। अगर अब मैंने मेमोरी सॉरी मेमोरी फंक्शन को कॉल कर दिया तो क्या हुआ होगा, मेमोरी फंक्शन जैसे ही कॉल हुआ होगा तो स्टूडेंट एरे एस वन में ट्रांसफर हुई और फिर एस वन जीरो में मैंने आकाश डाल दिया, ठीक है। तो अब मेरा आपसे क्वेश्चन ये है, क्या हमारे स्टूडेंट एरे में कोई चेंज हुआ कि नहीं? हम्म, राइट, कुछ अलग सा क्वेश्चन है, कुछ अजीब सा क्वेश्चन है, क्योंकि अब मैं एस वन में वैल्यू चेंज कर रहा हूँ क्योंकि मैंने स्टूडेंट तो एस वन में डाला है, तो क्या स्टूडेंट मतलब मेरे एस वन में चेंज होगा कि मेरे स्टूडेंट में चेंज होगा, किस में चेंज होगा, अभी पता कर लेते हैं। तो मैंने मेमोरी में एस वन जीरो में आकाश डाला है, मतलब एस वन में एक तरह से मैंने आकाश की वैल्यू जीरो इंडेक्स पे डाली है। तो अब देखते हैं कि हमारे स्टूडेंट वाले जो हमने एरे बनाए इसमें कोई चेंज होता है कि नहीं। तो आइए देखते हैं। मैंने यहाँ पे जीरो इंडेक्स चेक किया फिर से, पहले हमारे में रवि था, राइट, अब हम लोग फिर चेक करते हैं। ओके, अभी भी रवि है, अभी भी कोई चेंज नहीं आया, राइट, अभी भी हमारा ये रवि बना हुआ है, ठीक है, मतलब ये कोई चेंज नहीं है। और ये सही भी है भाई, आपको भी लग रहा होगा कि भाई एस वन में चेंज किया तो क्यों हमारे मतलब स्टूडेंट में क्यों चेंज आएगा, ठीक है। चलिए अब ये आते हैं, अब इस वाले फंक्शन को कॉल करते हैं, हमारे स्टोरेज वाले फंक्शन को। तो मैंने इसे भी कॉल किया, ठीक है। अब क्या लगता है आपको क्या होगा, चलिए अब इसको भी चेक कर लेते हैं। तो अभी तक रवि मेंटेन था, राइट, मैंने मेमोरी पे कॉल किया तब भी रवि मेंटेन था, पहले रवि था ही। अब देखते हैं क्या इसमें होती है। अब मैंने इसको किया चेक, ओके, अब देखिए यहाँ पे हुई कुछ नई चीज़, यहाँ पे वैल्यू क्या होगी, आकाश होगी। मतलब कि जब मैंने मेमोरी वाले फंक्शन को कॉल किया तब तो कोई चेंज नहीं आया हमारे स्टूडेंट में, तब तो एस वन जीरो पे तब रवि था। बट अभी जब मैंने स्टोरेज वाले फंक्शन को कॉल किया तब क्या हुआ, हमारे स्टूडेंट वाले एरे में चेंज हुआ, मतलब हमारे स्टूडेंट वाले एरे में क्या हुआ, आकाश आ गया। अब ये थोड़ी कंफ्यूजन वाली बात, राइट। तो आइए अब इसको समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ अपने प्रेजेंटेशन पे चल के। तो बेसिकली हुआ क्या, हुआ ये कि जब मैंने ये पर्टिकुलर लाइन लिखी जहां पे मैंने एक स्टूडेंट नाम की एक एरे बनाई, तो मेमोरी में कुछ हमारे इस तरह से एरे बनी होगी, ठीक है, इसको हम लोग इमेजिन इस तरह से कर सकते हैं। फिर जैसे ही मैंने एक दूसरी लाइन लिखी जिसमें मतलब कि मैंने एक फंक्शन बनाया अपना एम ई एम करके, राइट, उससे क्या हुआ कि मेमोरी में एक और एरे बनी जो कि इसकी, इस वाली एरे की एग्जैक्टली कॉपी थी। तो इसी एरे की एक कॉपी बनी जो कि कुछ इस तरह से दिखती थी, जो हमारा एस वन है इस टाइम पे। अब जब मैंने इसमें क्या किया, एस वन के जीरोथ इंडेक्स पे वैल्यू चेंज की, तो हुआ क्या, जब मैंने एस वन के जीरोथ इंडेक्स पे वैल्यू चेंज की तो बेसिकली उसने जो चेंज लाया वो कहाँ पे लाया, इस कॉपी ऑफ एरे में लाया, मतलब कि ना कि ओरिजिनल एरे में। मतलब हमारी जो स्टूडेंट एरे थी वो अनटच रही। जब मैंने एस वन जीरो लिखा तो हमारी जो कॉपी थी एस वन, उसमें क्या हुआ, वैल्यू में चेंज हुआ। तो इसी वजह से हमारी ओरिजिनल एरे में कोई भी चेंज नहीं हुआ। इसलिए आपने देखा था कि रवि पहले भी मेंटेन था और जब मैंने मेमोरी वाले को कॉल भी किया मेमोरी फंक्शन को, तब भी रवि मेंटेन था।
बट जब मैंने नेक्स्ट स्टेप किया, नेक्स्ट स्टेप क्या, मैंने एक दूसरा फंक्शन बनाया, राइट। मैंने वो फंक्शन क्या बनाया, स्टोरेज टाइप का। जब मैंने ये वाली लाइन लिखी तब क्या हुआ, तब यहाँ पे कोई देखेंगे तो कोई कॉपी ऑफ एरे नहीं बनी, मतलब इसकी कोई भी कॉपी हमारी मेमोरी में नहीं बनी। हुआ क्या, बेसिकली S1 जो है, एक जो एरे है हमारी, उसने क्या किया, इसका एक तरह से आप समझ सकते हैं एड्रेस होल्ड किया और वो क्या कर रहा था, इसको पॉइंट करना शुरू कर दिया। इसने क्या किया, S1 ने इसको एक तरह से पॉइंट करना शुरू किया, मतलब कि अब इस समय S1 भी क्या है, एक तरह से यही एरे है, जबकि उसमें क्या था, कॉपी ऑफ एरे थी, राइट। अब इसमें क्या है, ये वही पर्टिकुलर एरे है। अब जब मैंने क्या किया, S1 में एक पर्टिकुलर इंडेक्स पे चेंज लाया तो हुआ क्या, S1 क्योंकि इसी एरे पे पॉइंट कर रहा है तो इसी वजह से हमारे आकाश में, मतलब कि हमारे जो जीरोथ इंडेक्स था उसमें चेंज आ गया। तो इसीलिए आपने जब देखा मेमोरी वाले को मैंने जब कॉल किया तो उसके करने से कोई फर्क नहीं पड़ा था हमारी ओरिजिनल एरे पे, जबकि मैंने इस वाली एरे, जब मैंने स्टोरेज वाली एरे को कॉल किया तो क्या हुआ, क्योंकि S1 जो है इसी पर्टिकुलर एरे पे पॉइंट कर रहा था, हमारी स्टूडेंट एरे पे पॉइंट कर रहा था, तो जब भी हमने कोई चेंज किया S1 में तो वो कहाँ रिफ्लेक्ट हुआ, हमारी ओरिजिनल एरे में रिफ्लेक्ट हुआ। तो यही डिफरेंस है, मतलब मैं यही चीज़ आपको बताना चाहता था कि कहाँ पे स्टोरेज और मेमोरी का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, वरना किस तरह की प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आने वाले टाइम में आप मेरे चैनल पर नए नए वीडियोस, नए नए कोर्सेज जल्दी ही देखने वाले हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ इसे कमेंट करिएगा, मैं डेफिनेटली सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तब तक के लिए बाय बाय।